बीते दो दिनों से हिमाचल सरकार कोरोना वैक्सीनेशन को लेकर अपनी पीठ थपथपा रही है। सरकार और सरकार के समर्थक वैक्सीनेशन की खुशी में व्यस्त है, तो इधर कोरोना ने आज हिमाचल में पांच लोगों की जान ले ली। हिमाचल में हर रोज कोरोना संक्रमण से लोगों की जान जा रही है। चंबा, कांगड़ा, कुल्लू और ऊना के पांच लोगों ने आज कोरोना के कारण दम तोड़ दिया। प्रदेश में आज कोरोना का आंकड़ा दो सौ इक्यावन तक चला गया। ठीक होने वालों की बात करें तो 104 लोग आज कोरोना पॉजिटिव थे तो अब ठीक हो चुके हैं। हिमाचल में अब तक तीन हज़ार पाँच सौ सतासी लोगों की मौत हो चुकी है। प्रदेश में मौजूदा समय में एक हज़ार सात सौ चौरासी एक्टिव केस है। हिमाचल में आज 11 जिलों में कोरोना के मामले सामने आए हैं। मंडी जिला में इकसठ, कांगड़ा में सैंतालीस, हमीरपुर में चौवालीस, शिमला में छियालीस, चंबा में सत्रह, बिलासपुर में चौदह, ऊना में एक, कुल्लू में आठ, लाहुल स्पीति में दो, सोलन में छः और किन्नौर में पाँच कोरोना संक्रमित मरीजों की पुष्टि की गई है। हिमाचल में आज दस हज़ार चार सौ सत्तर कोरोना के सैंपल जांचे गए। चार सौ तीस लोगों के सैंपलों की रिपोर्ट आना अभी बाकी है।